Hi guys, welcome to Vikash online education. दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग SSC GD 2019 11/2/2019 shift number second और GK&GS का क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों। बिल्कुल ऑफिशियल क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों। इससे आप लोग को ये मालूम चल जाएगा कि SSC GD 2019 में GK&GS में किस लेवल का क्वेश्चन को पूछा गया था और इससे हम लोग को ये बेनिफिट मिलने वाला है दोस्तों कि 2021 में जो SSC GD का एग्जाम होने वाला है उसमें आपको एग्जाम का तैयारी करने के लिए काफी हेल्प होगा। तो आइए दोस्तों आज का सेशन को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं बिल्कुल ऑफिशियल क्वेश्चन जो कि 11/2/2019 को SSC GD में सेकंड शिफ्ट में GK&GS का क्वेश्चन को पूछा गया था। तो आइए दोस्तों आज का सेशन को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों आज का सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल ऑफिशियल है जो कि 11/2/2019 में क्वेश्चन पूछा गया था सेकंड शिफ्ट GK&GS में। देखिए क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है, क्वेश्चन हम लोग को ये बोल रहा है कि स्पर्श के कारण पौधे में दिशात्मक विकास गति खालिस्तान कहलाती है। यानी कि देखिएगा आपको दोस्तों एक छुईमुई का पौधा होता है, अगर आप लोग आप लोग उसको छू दीजिएगा तो स्पर्श के कारण पौधे में दिशात्मक विकास की गति खालिस्तान कहलाती है। तो वो कौन सा ऑप्शन सही उत्तर होगा? तो देखिए यहाँ पे छूने से छूने से क्या होगा, उसका पत्ता जो है मुरझा जाता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग यहाँ पे दिशात्मक गति। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे पहला ऑप्शन यानी कि थिग्मोनेस्टी, यानी कि स्पर्श के कारण जो पौधे में दिशात्मक विकास का जो गति होता है उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे थिग्मोनेस्टी। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे मैं जो भी क्वेश्चन पूछा हुआ है उसको ऑफिशियली यहाँ पे सॉल्व करा रहा हूं दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग के सामने में आ चुका है दोस्तों। महानदी और गोदावरी के डेल्टा, ठीक है, महानदी और गोदावरी का जो मिल करके दोनों नदी जो मिल करके जो डेल्टा बनाती है, तो वहां पे जो डेल्टा बनाने के बाद जो मिट्टी रहता है वो कैसा है? आपका काली मिट्टी है, अम्लीय मिट्टी है, जंगलीय है या फिर जलोढ़ मिट्टी है? तो आप लोग को जानते हैं दोस्तों कि डेल्टा बनाने के बाद जो मिट्टी बन जाता है वो कैसा होगा, जलोढ़ मिट्टी होगा। ठीक है, तो महानदी और गोदावरी के डेल्टा से बना जो मिट्टी है वो हो जाएगा आपका कैसा, जलोढ़ मिट्टी। और ये काफी ज्यादा क्या होता है दोस्तों, उपजाऊ होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। खालिस्तान रक्त वाले व्यक्ति को सार्वभौमिक दाता माना जाता है, यानी कि यूनिवर्सल डोनर माना जाता है। ठीक है, चलिए, यानी कि कौन सा ऐसा रक्त समूह वाला जो व्यक्ति है जो कि सभी रक्त समूह वाले व्यक्ति को यहाँ पे क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है अपना खून। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा फर्स्ट वाला ऑप्शन, यानी कि ओ ठीक है, ओ नेगेटिव वाला जो व्यक्ति है दोस्तों, तो ओ नेगेटिव वाला जो यहाँ पे व्यक्ति है वो सभी व्यक्ति को यानी सभी और रक्त समूह वाले व्यक्ति को वो कर सकता है डोनेट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? योजना आयोग की स्थापना जो है 1950 को की गई थी। देखिए यहाँ पे मैं आज का सेशन में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हम लोग जो 2019 में 11/2/2019 में जो सेकंड शिफ्ट में GK&GS का सवाल पूछा गया था उसी को हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। स्थानीय सरकार के त्रिस्तरीय जो सिस्टम है उसमें शामिल कौन नहीं है? तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे कौन कौन शामिल नहीं है, तो सही उत्तर हो जाएगा ग्राम समिति। देखिए पंचायत समिति भी शामिल होता है, ग्राम पंचायत भी शामिल होता है और जिला परिषद भी शामिल होता है, लेकिन जो ग्राम समिति है वो शामिल नहीं होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों चलते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका ने अपना लोकतांत्रिक संविधान को अपनाया, कब अपनाया दोस्तों? वो हो जाएगा सही उत्तर 1787 को। नेक्स्ट चलते हैं। नेपोलियन ने किस युद्ध में हार गया था? ठीक है, नेपोलियन किस युद्ध में हार गया था? तो सही उत्तर हो जाएगा वाटरलू का युद्ध में ये हार गया था। नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कठोर पदार्थ है? तो ऑप्शन में आप लोग को सही उत्तर आप लोग को मालूम चल गया होगा दोस्तों, हीरा जो है सबसे कठोरतम क्या होता है? सब्सटेंसेस होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खालिस्तान की दुनिया में सबसे ऊंची जो स्टेच्यू बनाया गया है दोस्तों, भारत में आप लोगों को मालूम होगा जो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जो मूर्ति बनाया गया है सबसे ऊंचा मूर्ति बनाया गया है और एक सौ बिरासी फीट ऊंचा बनाया गया है। ठीक है, तो ये किनका है? तो सही उत्तर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। बेगम हजरत महल भारत के निम्नलिखित में से किस विद्रोह से संबंधित है? तो आप लोग जानते होंगे अठारह सौ सत्तावन का जो सिपाही विद्रोह था वो बेगम हजरत महल उनसे संबंधित है। तो सही उत्तर हो जाएगा डी ऑप्शन, सिपाही विद्रोह 1857। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम खालिस्तान में पारित किया गया था दोस्तों। सही उत्तर हो जाएगा 2005 और इसको लागू किया गया था 2006 से। ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। उस प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेटर का नाम बताइए जिनमें एक a century is not enough किताब लिखी है। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों सौरभ गांगुली। सौरभ गांगुली ने यहाँ पे एक किताब लिखी है जिसका नाम है a century is not enough. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। खालिस्तान ने मिस वर्ल्ड 2017 प्रतियोगिता जीती, तो सही उत्तर हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
खालिस्तान एक जो डांस है जो कि कला में हिंदू और मुस्लिम जो कि यहाँ पे दिखाया गया है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे कौन सा ऐसा डांस फॉर्म है, कौन सा ऐसा डांस फॉर्म है जिसमें हम लोग को हिंदू और मुस्लिम दोनों का ही प्रतिनिधित्व करता है? तो सही उत्तर हो जाएगा कथक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। खालिस्तान में छोटा जीवित पक्षी कौन सा है दोस्तों? आप लोग सही उत्तर जानते हैं, नाम है उसका humming bird. Okay, next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाए, उड़ीसा की सबसे बड़ी बैक वाटर झील कौन सी है? डल झील तो होगा नहीं, चिल्का झील सही उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पे। पुलर झील भी नहीं होगा, पुलिकट भी नहीं होगा, ठीक है। पुलिकट आपका कहाँ पे? आंध्रा में। पुलर और डल कहाँ पे? ये आपका जम्मू एंड कश्मीर में। तो एक ही बच जाता है जिसका नाम है चिल्का झील, सी ऑप्शन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में 500 और 1000 मूल्य के नोट को कब से अमान्य घोषित कर दिया गया दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा 2016। मिग 21, मिग 21 जो उड़ान वाली पहली महिला, पहली महिला भारतीय वायुसेना खालिस्तान अधिकारी है। तो यहाँ पे सही उत्तर यहाँ पे कौन हो जाएगा? अवनी चतुर्वेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से बहुकोशिकीय जानवर नहीं है? तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से बहुकोशिकीय जानवर नहीं है? बहुकोशिकीय जानवर नहीं है तो बिल्ली भी होगा, ठीक है, मानव भी होगा, घोड़ा भी होगा, लेकिन अमीबा जो है सिंगल सेलुलर होगा, सिंगल सेलुलर। सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा हम लोग का बहुकोशिकीय कौन नहीं है, तो वो हो जाएगा अमीबा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्यारह सौ बानवे में तराइन के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को कौन हराया? यानी कि पृथ्वीराज चौहान किसके हाथों यहाँ पे हार गए? कब? ग्यारह सौ बानवे का युद्ध को। तो सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद गोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। किस राज्य की सबसे बड़ी तटरेखा है? और ये इस बार जो है आपका एनटीपीसी का भी एग्जाम में पूछा गया था दोस्तों। सही उत्तर हो जाएगा गुजरात का तटरेखा। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग चलते हैं। देखिए यहाँ पे जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसमें अपने जो जितने भी जवान थे, भारतीय सैनिक जो थे, अपने जान गंवाए थे, तो उनके नाम पर कौन सा स्मारक को बनाया गया है? तो सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों इंडिया गेट। यानी कि प्रथम विश्व युद्ध में हम लोग का भारतीय सैनिक जितने भी अपना जान गंवाए थे, जितने भी शहीद हुए थे, उनका नाम जो है इंडिया गेट में लिखा हुआ है और उन्हीं के याद में यहाँ पे इंडिया गेट को भी बनाया गया था। तो सही उत्तर हो जाएगा इंडिया गेट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
भारत के जो इंडिपेंडेंट होने के बाद कौन सी हिंदी फिल्म भारतीय हॉकी टीम के पहले गोल्ड पदक पर आधारित है? यानी कि भारत का जो स्वतंत्रता मिलने के बाद ऐसा कौन सा हिंदी फिल्म है हॉकी टीम के पहले स्वर्ण पदक पर आधारित है? ठीक है, तो वो हो जाएगा हिंदी फिल्म गोल्ड। ओके, सही उत्तर हो जाएगा गोल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जो यहाँ पे देखिए एक किताब का नाम है दोस्तों, ये किताब का आप नाम देख रहे हैं, तो इस किताब का लेखक कौन है? तो सही उत्तर हो जाएगा कपिल देव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, 19वीं सदी से किस देश ने सार्वभौमिक मताधिकार दिया? ठीक है, यानी कि नाइनटीन सेंचुरी से किस देश में किस देश ने सार्वभौमिक मताधिकार दिया? यानी सभी को, कौन सा देश ऐसा देश है जो कि नाइनटीन सेंचुरी में अपने यहाँ सभी पब्लिक को, सभी जनता को सार्वभौमिक रूप से क्या दिया? वोट डालने का अधिकार दिया। तो सही उत्तर हो जाएगा न्यूजीलैंड। ओके, चलिए तो आज का सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं दोस्तों। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका नाम है Vikash Online Education. आज का सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आज का सेशन अच्छा लगा होगा एक लाइक जरूर कर दीजिए, दोस्तों तक ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।